बॉलीवुड इंडस्ट्री में Nargis और Raj Kapoor की लव स्टोरी बहुत चर्चा का विषय रही है। नौ साल तक दोनों एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में थे। जैसे ही Nargis ने sunil dutt साहब से शादी की, वैसे ही दोनों का रिश्ता खत्म हो गया। उसके बाद 24 सालों तक दोनों की मुलाकात नहीं हुई, लेकिन 24 सालों बाद उनकी मुलाकात हुई ऋषि कपूर की वजह से। आज कब क्यों और कैसे में मैं आपको वही वाक्य बताने वाली हूँ कि क्यों जिस Nargis ने 24 सालों तक Raj Kapoor साहब से मुलाकात नहीं की, वो ऋषि कपूर के कारण Raj Kapoor साहब से मिलने गई। जिस वक्त Nargis Raj Kapoor साहब के साथ रिलेशनशिप में थी, तब कहते हैं कि Nargis ने Raj Kapoor को सिर्फ अपनी मेहनत नहीं, डेडिकेशन या अपना सोल नहीं दिया था, बल्कि अपना सब कुछ दिया था। एक टाइम ऐसा भी था जब Raj Kapoor साहब फाइनेंशियल क्राइसिस से जूझ रहे थे, तब Nargis ने अपनी ज्वेलरी बेचकर उन्हें इस मुसीबत से बचाया था। कुछ इस तरह का रिश्ता था Nargis का। इनफैक्ट इन्होंने अपने rk studio में कई सारे पल साथ बिताए। लेकिन 1958 में जब Nargis ने sunil dutt साहब से शादी कर ली तो उन्होंने Raj Kapoor साहब से अपने सारे रिश्ते तोड़ दिए और थोड़ी दूरियां बना ली। इनफैक्ट अपनी शादी के बाद कभी भी Nargis ने उस rk studio में कदम ही नहीं रखा। 1956 में जागते रहो जो फिल्म थी वो आखिरी फिल्म थी जो Nargis ने rk studio में शूट की थी। उसके बाद कभी भी Nargis rk studio में आई ही नहीं। इधर Raj Kapoor साहब अपनी फैमिली के साथ बिजी हो गए, वहीं Nargis की अगर बात करें तो वो भी अपनी फैमिली में बिजी हो गई। लेकिन ईयर 1980 में वो वक्त आया जब Nargis को एक बार फिर से rk studio में कदम रखना पड़ा और ये टाइम था ऋषि कपूर और नीतू सिंह की शादी का। Raj Kapoor साहब ने ऋषि कपूर की शादी को बहुत ग्रैंड लेवल पर प्लान किया था। rk studio को दुल्हन की तरह सजाया गया था। इनफैक्ट संगीत के लिए स्पेशली उस्ताद नुसरत फ़तेह अली खान साहब को पाकिस्तान से इंडिया फ्लाइट की टिकट करवाकर Raj Kapoor साहब ने ही बुलवाया था और ये पहली बार था जब खान साहब ने बॉलीवुड इंडस्ट्री की किसी प्राइवेट पार्टी में परफॉर्म किया था और इसके बाद से उन्होंने बॉलीवुड की फिल्मों में गाना गाना शुरू किया। संगीत के अगले दिन शादी थी और यही वो दिन था जब Nargis अपने पति sunil dutt के साथ rk studio में आई और 24 सालों बाद उन्होंने इस rk studio में कदम रखा था। शादी तो उस दिन ऋषि कपूर साहब की थी, लेकिन नर्वसनेस Nargis जी को थी क्योंकि काफी समय बाद वो rk studio में आई थी और पुरानी यादें कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड चलती है। Raj Kapoor साहब से फेस टू फेस बात करना।
ऐसे में Nargis बहुत ही अनकंफर्टेबल थी, लेकिन फैमिली के रिश्ते पुराने थे, इसीलिए Nargis का आना भी ज़रूरी था। ऐसे में उस दिन Nargis को कंफर्टेबल फील करवाया Raj Kapoor की वाइफ कृष्णा Raj Kapoor ने। कृष्णा Raj Kapoor ने पर्सनली Nargis को उस दिन अटेंड किया, अपने साथ रखा और कुछ ऐसी बातें कही जिससे Nargis थोड़ा सा रिलैक्स फील करे। कृष्णा Raj Kapoor ने कहा कि मेरे पति बहुत हैंडसम हैं, थोड़े रोमांटिक भी है, मैं समझ सकती हूँ कि इनसे अट्रैक्ट होना बहुत सामान्य बात है, लेकिन अपने आप को किसी ऐसी चीज के लिए जिम्मेदार मत ठहराओ जो बीत चुका है। तुम हमारे घर पर एक बहुत ही खुशी के मौके पर आई हो और आज से तुम मेरी फ्रेंड हो। इस तरह से बात करके कृष्णराज कपूर ने Nargis को रिलैक्स फील करवाया था और यही वो ओकेजन था जब Nargis ने जिस स्टूडियो को, जिस Raj Kapoor को 56-57 में छोड़ दिया था, उनसे मुलाकात हुई ऋषि कपूर के कारण। इनफैक्ट ये वाकया पूरा ऋषि कपूर ने अपनी किताब में मेंशन किया है। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.